दिल्ली में तीन नगर निगमों के लिए 23 अप्रैल को वोट डाले जाएँगे 25 अप्रैल को नतीजे आएँगे। MCD चुनावों के बारे में क्या सोच रहे हैं दिल्ली के वोटर, ये समझने के लिए ABP News सी वोटर ने उनका मन टटोला। दिल्ली के सभी दो सौ बहत्तर वार्डों में 6213 वोटरों से अप्रैल के पहले और दूसरे हफ़्ते में बात की गई। जो नतीजे आए हैं उसे दिखाने से पहले हम साफ़ कर दें कि आंकड़े वोट शेयर के नहीं हैं। हमने सीटों का अनुमान भी नहीं लगाया है। हमने लोगों से पूछा कि वो किस पार्टी को वोट देने का इरादा रखते हैं।
और आपको बता दें, MCD चुनाव का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल आप देखेंगे। यूपी के चुनाव के बाद एक और राजनीतिक लड़ाई दिल्ली में लड़ी जा रही है। जिस MCD में बरसों से बीजेपी का राज चल रहा है, वहाँ 23 अप्रैल को चुनाव होने वाले हैं। अब तक बीजेपी और कांग्रेस में लड़ाई होती रही, लेकिन अब केजरीवाल की पार्टी आप भी पहली बार MCD चुनाव में एंट्री मार रही है। यूपी चुनाव से आप जानते हैं बीजेपी का ग्राफ काफी ऊपर हुआ है। पंजाब और गोवा में हार से आम आदमी पार्टी का ग्राफ गिरा है। कांग्रेस पंजाब में जीती, लेकिन उत्तर प्रदेश में उसकी ऐतिहासिक पिटाई हुई। ऐसे माहौल में MCD चुनाव के नतीजे राजनीति में कौन सा गुल खिलाएँगे, यही समझने के लिए ABP News और सी वोटर ने दिल्ली का मन टटोला। और दिल्ली का मन टटोल कर जो नतीजे सामने आए हैं वो नतीजे बारीकी से जानते हैं अपने सहयोगी अमन से।
शुक्रिया नेहा। तो सबसे बड़ा ओपिनियन पोल और सबसे पहले सबसे बड़ा सवाल जो हर कोई जिसका जवाब जानना चाहेगा नेहा, चुनाव में किसको वोट देने का इरादा, MCD चुनाव में किसको वोट देने का इरादा, ये सवाल और नतीजे देखिए आप। ईस्ट दिल्ली और नॉर्थ और साउथ जो एमसीडीज हैं, तीन जो एमसीडीज हैं, उसमें अगर हिसाब से समझा जाए तो 21 फीसदी लोगों का इरादा कांग्रेस को वोट देने का है ईस्ट दिल्ली में, 38 फीसदी लोगों का इरादा बीजेपी को वोट देने का है और 21 फीसदी लोगों का ही इरादा ईस्ट दिल्ली में आम आदमी पार्टी को वोट देने का है। यानी कि ईस्ट दिल्ली में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की टक्कर नजर आ रही है। इसके अलावा नॉर्थ MCD की अगर बात की जाए तो वहाँ पर 13 फीसदी लोगों का इरादा कांग्रेस को वोट देने का है। यहाँ पर भी नॉर्थ में भी नया 35 फीसदी जो है ज्यादातर बीजेपी के पक्ष में नजर आ रहे हैं, 35 फीसदी लोग बीजेपी के साथ नजर आ रहे हैं, 31 फीसदी लोगों का इरादा आम आदमी पार्टी को वोट देने का है। और अगर साउथ MCD की बात की जाए तो यहाँ पर 17 फीसदी लोगों का इरादा कांग्रेस को वोट देने का है। और यहाँ पर भी आप देखिए चौंतीस, अड़तीस, पैंतीस, चौंतीस, चौंतीस फीसदी लोगों का इरादा बीजेपी को वोट देने का और 26 फीसदी लोगों का इरादा आम आदमी पार्टी को वोट देने का है। यानी कि यहाँ पर बीजेपी लीड बनाती नजर आ रही है पहले सवाल में। अगला सवाल, बेहद अहम सवाल जो ABP News ने पूछा है, क्या आप जो है निगम में बीजेपी शासन से संतुष्ट हैं? 10 साल बीजेपी का शासन MCD में। ईस्ट दिल्ली में हमने जब यह सवाल पूछा तो तिरालीस फीसदी लोग हां में जवाब दे रहे हैं कि हां संतुष्ट हैं, तिरपन फीसदी लोग कह रहे हैं कि नहीं संतुष्ट नहीं है। नॉर्थ MCD में 40 फीसदी लोग कह रहे हैं कि हां संतुष्ट हैं, अट्ठावन फीसदी कह रहे हैं कि नहीं है। वहीं अगर साउथ दिल्ली की बात की जाए तो यहां आंकड़ा और खराब हो रहा है, अड़तीस फीसदी, सिर्फ अड़तीस फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम बीजेपी शासन से संतुष्ट हैं, अट्ठावन फीसदी कह रहे हैं कि नहीं है। यहां पर चिंता की बात है बीजेपी के लिए। एक अहम सवाल आम आदमी पार्टी के लिए जो ABP News ने पूछा कि क्या सीएम केजरीवाल से संतुष्ट हैं, उसके नतीजे भी आप देखिए। चौवालीस फीसदी ईस्ट दिल्ली के जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि हां हम संतुष्ट हैं, तिरपन फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम संतुष्ट नहीं हैं। नॉर्थ अगर MCD की बात की जाए, नॉर्थ दिल्ली की, वहां पर बावन फीसदी संतुष्ट हैं, सैंतालीस फीसदी नहीं है, और उनचास फीसदी संतुष्ट नजर आए। साउथ दिल्ली में पचास फीसदी संतुष्ट नहीं नजर आए, यानी कि यहां पर मिलीजुली राय फिफ्टी फिफ्टी नजर आ रहा है। यहां पर केजरीवाल के काम से आधे लोग संतुष्ट हैं, आधे लोग संतुष्ट नहीं है। ऑन एन एवरेज अगर आप इन तीनों का अगर आप जोड़ते हैं तो यहां पर यह शायद थोड़ी बहुत राहत की खबर कि आधे लोग जो है अरविंद केजरीवाल के साथ नजर आ रहे हैं, अपने पार्षद से संतुष्ट हैं। यहां पर आपका कोई पार्षद नहीं है क्योंकि पहली बार एंट्री हो रही है, तो बीजेपी कांग्रेस के लिए अहम सवाल कि क्या अपने पार्षद से संतुष्ट हैं। ईस्ट दिल्ली में छियालीस फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम संतुष्ट हैं, तिरपन फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम संतुष्ट नहीं है। नॉर्थ दिल्ली की अगर बात की जाए, नॉर्थ MCD की पैंतालीस फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम संतुष्ट हैं, तिरपन फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम संतुष्ट नहीं हैं। वहीं अगर साउथ की बात की जाए, साउथ MCD, तो पैंतालीस फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम अपने पार्षद के काम से संतुष्ट हैं, और देखिए चौवन फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम अपने पार्षद के काम से संतुष्ट नहीं हैं। यहां पर भी मिली जुली राय है, लेकिन बीजेपी के लिए चिंता का सबब क्योंकि 10 साल से MCD पर बीजेपी का कब्जा है। एक और अहम सवाल आम आदमी पार्टी के लिए अहम, क्योंकि 70 में से सड़सठ विधायक आम आदमी पार्टी के हैं, तो हमने अगला सवाल पूछा कि क्या अपने विधायक से संतुष्ट हैं? सड़सठ विधायक आम आदमी पार्टी के लिए अहम सवाल आम आदमी पार्टी के लिए। ईस्ट दिल्ली की बात की जाए तो ईस्ट MCD की बात की जाए तो वहां पर चौवालीस फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम अपने विधायक के कामकाज से संतुष्ट हैं, और ये देखिए तिरपन कह रहे हैं कि हम नहीं हैं। इसके अलावा अगर हम नॉर्थ MCD की बात की जाए, नॉर्थ दिल्ली, तो यहां पर अड़तालीस फीसदी कह रहे हैं कि हम संतुष्ट हैं, इक्यावन फीसदी कह रहे हैं कि हम संतुष्ट नहीं हैं। लेकिन साउथ दिल्ली से राहत की खबर आई है, यहां पर पचपन फीसदी लोग कह रहे हैं कि हम अपने विधायक के काम से संतुष्ट हैं, इकतालीस फीसदी कह रहे हैं कि हम संतुष्ट नहीं हैं। ये आंकड़े हैं नेहा।
बहुत बहुत शुक्रिया अमन आपका इन तमाम आंकड़ों के लिए। तो बड़ी जानकारी और बड़ी खबर MCD चुनाव का ABP News और सी वोटर का ओपिनियन पोल ये कह रहा है कि तीनों नगर निगमों में बीजेपी जीत सकती है। 36 फीसदी तक जो लोग हैं उनका इरादा ये है कि वो बीजेपी को वोट दें। यानी ABP News सी वोटर का जो ओपिनियन पोल है MCD चुनाव को लेकर, वो ये इशारा दे रहा है कि तीनों नगर निगमों में बीजेपी सबसे आगे जीत सकती है। 36 फीसदी जो वोट हैं वो देने का इरादा रखते हैं बीजेपी को। उनका इरादा ये है कि वो बीजेपी को वोट दें और इसी वजह से तीनों नगर निगम उत्तर, दक्षिण और ईस्ट MCD वहां पर जीत सकती है बीजेपी। आम आदमी पार्टी दूसरे नंबर पर 26 फीसदी लोग वोट देने का इरादा रखते हैं और कांग्रेस पार्टी तीसरे नंबर पर 17 फीसदी लोग वोट देने का इरादा रखते हैं। केजरीवाल के काम पर दिल्ली बटी हुई है। उनचास फीसदी जो हैं वो केजरीवाल के काम को सराह रहे हैं, जबकि 50 फीसदी जो है वो कमियां निकाल रहे हैं, यानी केजरीवाल के काम पर राय बटी हुई। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे दें, MCD चुनाव पर ABP News का ये बड़ा ओपिनियन पोल, सी वोटर ABP News का ओपिनियन पोल, जिसमें तीनों नगर निगमों में बीजेपी जीत सकती है। 36 फीसदी जो लोग हैं वो बीजेपी के साथ जाने का इरादा रखते हैं। हमारे साथ आपको बता दें फाउंडर डायरेक्टर सी वोटर के यशवंत देशमुख जी इस वक्त यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। राजनीतिक मेहमान भी हमारे साथ जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले यशवंत जी, जो जानकारी और जो आंकड़ा हमने लोगों को दिखाया, हमने ये सवाल रखा कि चुनाव में किसको वोट देने का इरादा है, उसमें बीजेपी बाजी मार रही है, लेकिन निगम में बीजेपी के शासन से आप कितने संतुष्ट हैं? सत्तावन फीसदी नहीं कह रहे हैं, पार्षदों से संतुष्ट नहीं है, मेयर के काम से संतुष्ट नहीं है, निगम में बीजेपी के काम से संतुष्ट नहीं है, तो फिर क्या वजह है कि बीजेपी तीनों निगमों में आगे चल रही है?
देखिए, ये बड़ी विचित्र सी एक स्थिति है कि ये वोट जो फिलहाल MCD का है वो MCD का वोट भी है कि नहीं, ये भी ठीक से समझ में नहीं आ रहा है। कारण ये है कि अगर MCD के शासन के जो तीन लेयर हैं, चाहे मेयर हो, चाहे कॉरपोरेशन हो, चाहे वो सिटिंग काउंसलर हो, इन तीनों के खिलाफ नाराजगी बहुत साफ दिखाई दे रही है। तो अगर नाराजगी इतनी है तो ऐसा क्यों है कि बीजेपी के नाम पे लोग वोट दे रहे हैं? तो ये एक बड़ी अजीब सी स्थिति है। दूसरी तरफ सेम वही स्थिति दिल्ली सरकार की भी अगर आप देखें, एमएलएस के खिलाफ नाराजगी है, सरकार से बहुत ज्यादा उतनी फिफ्टी फिफ्टी की तरह से खुशी है, चीफ मिनिस्टर से थोड़ी ज्यादा खुशी है, यानी जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनकी पॉपुलैरिटी वहां पर भी लोअर है। लेकिन आप जैसे ही जैसे आप केंद्र में आते हैं तो सेम वही स्थिति हो जाती है। ऐसा लगता है कि जैसे नेता अपनी पार्टी और अपनी पार्टी के अलावा अपने जो एमएलए या पार्षद हैं उनकी कमी को जो दोनों ही पार्टियों के नेता हैं वो ढो रहे हैं, ऐसा लगता है। तो मोदी की पॉपुलैरिटी, ये उन बीजेपी की जो कमी है, पार्षदों की कमी है, बीजेपी को उम्मीद है कि उसके बहाने मोदी की मोदी की पॉपुलैरिटी के बहाने हम उसको किसी तरह पाल करें।
ये बहुत बड़ी बहुत बड़ा पॉइंट आप सामने रख रहे हैं। मेरे साथ बीजेपी से आशीष सूद जी जुड़ गए। आशीष जी, मैं आपके पास आऊं उससे पहले आम आदमी पार्टी से आतिशी मार्लेना भी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गई हैं। आतिशी जी, आपकी पहली प्रतिक्रिया चाहूंगी, क्योंकि ऐसा लग रहा है देश के प्रधानमंत्री अब दिल्ली की लोकल बॉडीज इलेक्शन में यानी MCD में भी अपनी जगह बना रहे हैं और उसका खामियाजा सीधे सीधे आम आदमी पार्टी भुगत रही है। कम से कम हमारा ओपिनियन पोल ये दिखा रहा है।
देखिए, अभी चुनाव में दो हफ्ते बाकी हैं और जितना गुस्सा दिल्ली भर में बीजेपी के खिलाफ है, MCD में जो भ्रष्टाचार रहा है, दिल्ली को जो कूड़ेदान बना के रखा हुआ है, MCD के स्कूलों का बुरा हाल है, उसके खिलाफ जनता का बहुत गुस्सा है। और हमारा ये मानना है कि तेईस तारीख को जब वोट पड़ेंगे तो बीजेपी के खिलाफ ही वोट पड़ेंगे और आम आदमी पार्टी के फेवर में पड़ेंगे।
आशीष सूद जी, आतिशी मार्लेना कह रही हैं अभी दो हफ़्ते का वक्त है, अभी तो लोग इरादा कर रहे हैं, मन बना रहे हैं, लेकिन 10 साल से आप MCD पर काबिज रहे, आज नए युवा नई सोच की आप बात कर रहे हैं, पोस्टर लगा रहे हैं, पर काम पर आप नहीं मांग रहे हैं वोट। आपने अपने 240 सिटिंग पार्षद को टिकट भी नहीं दिए।
हमारे एक सौ तिरपन सिटिंग पार्षद थे जिनको हमने नई लीडरशिप डेवलप करने के लिए तय किया हम टिकट नहीं देंगे, और 240, 272 में से फर्स्ट टाइम जो कभी कॉरपोरेशन का चुनाव नहीं लड़े, नए विजन के साथ लड़ने के लिए आए हैं। और आज हमारा आउटडोर देखें तो पिछले तीनों निगमों में 8000 से ज्यादा कमरे जिन स्कूलों में बने हैं, हमारी अन्य उपलब्धियाँ ऑनलाइन व्यवस्थाओं के संदर्भ में भी उपलब्धियाँ हैं। अगर मैं आपके आंकड़ों के संदर्भ में बात करूँ तो आप हमारे पार्षदों को तीनों निगमों में 46, 45 और 45 प्रतिशत लोगों का समर्थन बताते हैं।
हाँ।
10 वर्ष जिसको कहते हैं, आपके पास सेफोलॉजिस्ट बैठे हैं देशमुख साहब, वे बताएँगे 10 वर्षों के बाद अगर मेरे पार्टी के निगम पार्षदों को 46 प्रतिशत जनता समर्थन करती है और वहीं दो वर्ष में हमें तमाम गालियाँ देने के बाद अगर इनके पार्षद, इनके विधायकों को केवल 44 परसेंट लोग पसंद करते हैं, तो ये इस बात का द्योतक है, इस बात का प्रमाण है कि भारतीय जनता पार्टी भारी बहुमत से फिर जीत रही है।
आप इस बात को नजरअंदाज कर रहे हैं, हमारे आंकड़ों में सूद साहब पार्षदों से ज्यादातर लोग संतुष्ट नहीं हैं, मेयर के काम से संतुष्ट नहीं हैं और निगम में बीजेपी के शासन से भी असंतुष्ट लोगों की संख्या ज्यादा है।
और आतिशी जी ने ठीक कहा, दो सप्ताह रह गए हैं, दो सप्ताह में दो सप्ताह में ये पैंत, मैंने आपको बताया, आप ही ने आंकड़ा दिया, मैंने आप ही के आंकड़े को बोला छियालीस, पैंतालीस और पैंतालीस, छियालीस, पैंतालीस,
यशवंत जी ने जो प्रधानमंत्री मोदी की बात कही उसे आप गोल कर गए। MCD में काम किया हो या नहीं किया हो, लग रहा है पीएम मोदी का जादू आपके लिए चल रहा है।
नहीं मैं गोल नहीं कर गया। प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री तो हमारे शीर्ष नेता है, प्रधानमंत्री तो हमारे मार्गदर्शक और शीर्ष नेता है, देश में कौन नहीं उनको वो कर, परंतु मैं आपके आंकड़ों की बात कर रहा हूँ। और आतिशी ने ठीक कहा, दो हफ्ते रह गए हैं, दो हफ्ते में जो 35 और 34 प्रतिशत है, 55 और चौसठ प्रतिशत तक जाएगा भारतीय जनता पार्टी के लिए समर्थन, क्योंकि जहाँ जहाँ हम प्रचार करने जाते हैं दो वर्षों में, मेरी बात पूरी होने दीजिए नेहा जी, एक वाक्य, एक वाक्य केवल एक वाक्य कहना चाहता हूँ, सत्तर मैनिफेस्टो जारी करने वाले विधायकों को जनता ढूंढ रही है, सत्तर विधायकों, सत्तर मैनिफेस्टो जारी करने वाले लोगों को ढूंढ रहे हैं, एक भी विधायक का मैनिफेस्टो, एक भी विधायक का मैनिफेस्टो मौजूद नहीं है किसी पब्लिक डोमेन में।
ठीक है, मेरे साथ कांग्रेस पार्टी से हारून यूसुफ जी भी मौजूद हैं। सूद साहब, मैं जरा उनकी भी प्रतिक्रिया लेना चाहूँगी। हारून यूसुफ जी, तुरंत आती हूं। सूद साहब, ये ये चर्चा आगे चलेगी, तुरंत आती हूं। ठीक है, मैं इसका जवाब आतिशी से लूँगी, लेकिन हारून यूसुफ साहब, सत्रह फीसदी लोगों का ABP News सी वोटर के पोल में ये इरादा कि वो कांग्रेस पार्टी के साथ है। क्या हुआ हारून यूसुफ जी, क्या कांग्रेस पार्टी को दिल्ली की जनता बिल्कुल भूल गई है क्या?
देखिए, अभी प्रचार शुरू हुआ है और जैसा आपने कहा कि दिल्ली के अंदर जो क्या सैंपल साइज़ है मुझे नहीं मालूम, क्योंकि जो आप, आपने जो आंकड़े दिखाए हैं मैं उससे काफ़ी हद तक सहमत नहीं हूँ।
अच्छा।
क्योंकि अगर भारतीय जनता पार्टी ये दावा करती है कि आज हमारी बड़ी पॉपुलैरिटी है और हम बहुमत लाएंगे, दिल्ली के लोगों ने 10 साल उन कॉरपोरेटर्स को देखा है। जो हाल दिल्ली का हुआ है, गंदगी सड़कों पे पड़ी रही, लोगों को पेंशन नहीं मिल रही थी, जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर है वहाँ कोई देखने वाला नहीं था, प्राइमरी एजुकेशन जो MCD स्कूल्स हैं।
अरुण भाई, छियालीस प्रतिशत लोग आज भी उन पार्षदों का समर्थन कर रहे हैं।
मैं अभी जो आशीष भाई कह रहे थे, मैं ये बताना चाहता हूँ तो उन्होंने अपने पार्षद बदले हैं, ये ये इस बात का सबूत है कि ये इस बात से कन्विंस थे कि अगर ये चेहरे दोबारा पहुंच गए तो शायद भारतीय जनता पार्टी की जमानत जब्त हो जाएगी, इसलिए चेहरे बदल कर भेजे।
ठीक है सूद साहब, इसका जवाब मैं आपसे लूं उससे पहले हारून यूसुफ साहब, क्योंकि आप कह रहे थे सैंपल साइज क्या है सर,
अभी प्रचार शुरू हुआ है और कांग्रेस ने
मैं जवाब नहीं, मैं एक, एक बात का जवाब दे दूं
जल्दी से यशवंत देशमुख जी आपकी इस बात का जवाब दे देते हैं। सूद साहब मैं आऊंगी, एक मिनट सर, एक एक करके। जी यशवंत जी, सैंपल साइज क्या है जानना चाहते हैं हारून यूसुफ जी।
6000 से ज़्यादा मतदाताओं से दिल्ली में बात की है और अभी आने वाले दो हफ्तों में जब तक इलेक्शन होगा तब तक हमें लगता है कि हम 20,000 के आसपास मतदाताओं से दिल्ली में बात कर चुके होंगे। जो बात एक इंटरेस्टिंग है, हम ये भी कहना चाहेंगे कि कांग्रेस का ग्राफ बढ़ा है, ऐसा नहीं कि कांग्रेस का ग्राफ कम हुआ है। दरअसल अगर आप वोट शेयर के ऊपर निगाह डालें तो बीजेपी का ग्राफ अपनी जगह पे बरकरार है, 36% के आसपास जो असेंबली इलेक्शन बीजेपी को वोट पड़े थे वो बरकरार हैं। जो चेंज हुआ है वो ये कि कांग्रेस का ग्राफ बढ़ा है और आम आदमी पार्टी का वोट शेयर डाउन हुआ है। तो ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है।
हम्म
दूसरी चीज, दर्शकों को हम ये भी बता दें कि कल जो है बहुत इंपॉर्टेंट बायपोल की मतगणना होने वाली है राजौरी गार्डन की। राजौरी गार्डन के जो नतीजे आएंगे या ट्रेंड आएंगे उससे साफ हो जाएगा कि हम इस ओपिनियन पोल में जो दिल्ली की जनता का मूड पकड़ रहे हैं
जी।
हाँ,
वो सही पकड़ पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं।
मतलब सर दो हफ्ते का भी इंतजार नहीं है, कल जो काउंटिंग होगी उसी से तस्वीर साफ हो जानी चाहिए।
दो हफ्ते का भी नहीं इंतजार है जो, हाँ कल से ही समझ में आ जाएगा नहीं हम लोगों को कि हम लोगों का ट्रैक ट्रैकर जो है वो सही ट्रैक पे है कि नहीं, ये कल के ही हम लोगों को समझ में आ जाएगा।
और है कि नहीं है। राजौरी गार्डन बाईपोल जी, बिल्कुल उस पर ABP News की भी नजर रहेगी। लेकिन एक बड़ी बात यशवंत जी जो हमने देखी आपके इस ओपिनियन पोल में सी वोटर ने जो किया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा ऐसा लग रहा है कि यूपी के बाद, उत्तराखंड के बाद दिल्ली के MCD चुनाव में भी काम कर रहा है। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, जानने के लिए हम सीधे चलेंगे अमन के पास।
जी नहीं, आपने ठीक कहा, पांच में से चार राज्यों में बीजेपी ने जीत हासिल की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर, लेकिन लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और अब क्या लोकल इलेक्शंस में भी ये जादू चलेगा? पीएम मोदी से संतुष्ट हैं क्या लोग? ये देखिए, यहां पर आपको बता दें 80 फीसदी लोग मोदी के काम से संतुष्ट हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काम से संतुष्ट हैं ईस्ट दिल्ली में। उन्नीस फीसदी लोग कह रहे हैं कि नहीं।
नॉर्थ में छिहत्तर फ़ीसदी लोग प्रधानमंत्री के काम से संतुष्ट है, बाईस फ़ीसदी कह रहे नहीं, और साउथ में अठहत्तर फ़ीसदी लोग संतुष्ट हैं, बीस फ़ीसदी कह रहे हैं नहीं, यानी कि लगभग लगभग अस्सी फ़ीसदी लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काम से संतुष्ट हैं।
बिल्कुल अमन, तो सवाल यह है कि पीएम मोदी की जो छवि है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, और इसमें योगी, सीएम योगी जो कि स्टार प्रचारक के तौर पर 20 तारीख को मैदान में आने वाले हैं, तो क्या तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी?
लेकिन क्या इसका असर होगा?
आतिशी जी, अठहत्तर फीसदी लोग ये कह रहे हैं कि मोदी के काम से संतुष्ट हैं। बताइए, दिल्ली की जनता MCD का चुनाव, लेकिन पीएम मोदी के सवाल पर सबसे ज्यादा रिस्पॉन्स, अगर इसमें योगी भी जुड़ जाएं तो तस्वीर बदल जाएगी? आतिशी जी, आप मुझे सुन पा रही हैं? मेरे ख्याल में उनसे हमारा संपर्क जो है वो टूट गया है। यही सवाल मैं हारून यूसुफ जी आपके पास लेकर जाना चाहूंगी। प्रधानमंत्री मोदी, आप लोग तो मैं ये कह सकती हूँ कि भुक्तभोगी हैं, उत्तर प्रदेश में जीते आप पंजाब में बड़ा जबरदस्त, लेकिन यूपी की जो हार थी वो बहुत ही बुरी थी। तो दिल्ली में पीएम मोदी पर जो रिस्पॉन्स आया है इस सवाल के जवाब में, अठहत्तर फीसदी लोग काम से खुश, उसमें अगर सीएम योगी स्टार प्रचारक बनकर मैदान में आते हैं, क्या ये पूरी तरह से बीजेपी के पक्ष में मोड़ देगा MCD की हवा को? हारून यूसुफ साहब।
देखिए, दिल्ली के मतदाता जो हैं बहुत ज़्यादा बाशऊर लोग हैं और अक्लमंद लोग हैं, और MCD माननीय प्रधानमंत्री जी नहीं चलाएंगे। जिस तरीके से 10 साल में काम हुआ है, और नेहा जी अभी जो आप कह रही थी, अगर बाईपोल जो हुए थे MCD के 13 सीटों के, अगर उसके नतीजे उठाकर देखें आप, हमारी वोट परसेंटेज भी बढ़ी और 5 सीटें कांग्रेस ने जीती और 5 आम आदमी ने, और 3 सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली थी।
जी।
और आने वाले वक्त में जिस तरीके से 10 साल में
चार जीती थी हारून जी, एक जीत, एक आप
हम्म
केवल भ्रष्टाचार,
तोड़ कर लाए।
ठीक है,
अनदेखी लोगों की
एक सवाल हारून साहब से।
ठीक है, चलिए, ये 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 सवाल ये सवाल आप लगातार उठा रहे हैं, मेरे ख्याल में इस पर आशीष सूद साहब जवाब देंगे।
समस्याओं के, उसके अलावा कोई काम नहीं किया है, तो आने वाला 10 दिन ये भी तय कर देंगे कि दिल्ली के लिए।
मैं आऊंगी यशवंत जी आपके पास, लेकिन क्योंकि हमारे साथ आतिशी जी दोबारा फोन लाइन पर जुड़ गई है, ये सवाल उनसे बनता है। पहली बार live अब इनफैक्ट हमारे साथ जुड़ गई है आतिशी जी, स्वागत है आपका ABP News में। मेरा सवाल आपसे ये, दिल्ली विधानसभा का हमने चुनाव देखा, अरविंद केजरीवाल सब पर भारी पड़े थे, पीएम मोदी पर भी वो भारी पड़े थे, लेकिन उसके बाद बहुत ज्यादा पानी बह गया है। हमने यूपी के चुनाव के नतीजे देखे, हमने पंजाब के चुनाव के नतीजे देखे, MCD में क्या होने वाला है? देश के पीएम MCD चुनाव में भी जगह बना रहे हैं आतिशी जी?
देखिए नेहा, जो MCD चुनाव होता है वो बहुत एक लोकल स्तर पे चुनाव लड़ा जाता है, वो लोकल मुद्दों पे चुनाव लड़ा जाता है। और दिल्ली के लोगों ने देखा है कि पिछले 10 साल में दिल्ली का भाजपा के काउंसलर्स ने क्या हाल किया है। भाजपा वाले खुद मान गए हैं कि उनके पार्षद भ्रष्ट थे। अगर भ्रष्ट नहीं थे उनके पार्षद तो उन्होंने क्यों निर्णय लिया कि वो एक भी सिटिंग पार्षद को टिकट नहीं देंगे? तो बीजेपी जब खुद मान रही है कि पार्षद भ्रष्ट हैं, पार्षद काम नहीं कर रहे हैं, तो दिल्ली में रहने वाला कोई भी व्यक्ति बीजेपी को वोट MCD चुनाव में नहीं देने वाला है।
बताइए सूद साहब, आपको 10 साल में अपने काम किए पार्षदों पर भरोसा नहीं है।
उनको पता है उनकी गलियां गंदी हैं, उनको पता है उनकी डिस्पेंसरीज काम नहीं करती हैं और उनके
देखिए नेहा जी, नेहा जी, ये प्रश्न तो बेमानी हो जाता है ना। आतिशी जी को तो जो खुशी मना रही थी वो खुशी तो आपके 6000 के सैंपल साइज में ही काफूर कर दी है। ये कितना ही आरोप लगाते रहे। हम एक डिसिप्लिन्ड पार्टी हैं, हमने अपने आप एक नई लीडरशिप को स्थान देने के लिए, बदलती दिल्ली के डायनामिक्स और डेमोग्राफी को एकोमोडेट करने के लिए हमने यहां पर केजरीवाल और कांग्रेस की तरह परिवार की राजनीति नहीं चलती है, यहां, यहां कार्यकर्ता आधारित राजनीति चलती है।
डिसिप्लिन पार्टी है आशीष जी के भ्रष्ट पार्टी है।
यशवंत जी बड़ा मासूम सा जवाब दे रहे हैं आशीष सूद साहब।
जी, अगर हम भ्रष्ट हैं तो आप तो खुशी मनाइए ना, मगर आपकी खुशी तो दिल्ली की जनता इस सैंपल साइज में आपको मनाने नहीं दे रही है।
नहीं, मासूम सा जवाब है और इंटरेस्टिंग बात एक्चुअली तीनों के लिए है और मैं बहुत ज़्यादा नया भी सवाल इसलिए नहीं करना चाहता हूं क्योंकि सच्चाई यह है कि मैं बार-बार दर्शकों को भी बोलूंगा कि आज के पूरे प्रोग्राम देखें, आंकड़े देखें और कल जो उपचुनाव के नतीजे आने वाले हैं उसको देखें। मैं भी बहुत ज़्यादा कल को लेके बहुत चिंतित तो नहीं कहूँगा, उत्साहित हूँ ये देखने के लिए कि ये जो ट्रैकर है ये कल के उपचुनाव के नतीजे में ये अगर ट्रैकर मेल खाता है।
आप, आप कल की भी प्रेडिक्शन कर दीजिए ना।
दो सवाल जो बहुत इंटरेस्टिंग है, एक तो ये कि इतने सारे लोगों के टिकट काटने के बाद में और हमने देखा कि ईस्ट दिल्ली में सबसे ज्यादा रेटिंग बीजेपी को मिल रही है, इसका मतलब ईस्ट दिल्ली जो कि पूरी तरह से उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश का जो नतीजे आए हैं उसका एक अंतर पड़ा है और हमारे पूरब के वोटर भी ईस्ट दिल्ली में ही ज्यादा रहते हैं, यहाँ पर दिल्ली के जहां तक बात करें।
हम्म हम्म
कांग्रेस से एक सवाल ये बहुत इंटरेस्टिंग है, पूछने लायक है कि हमने ये भी सवाल पूछा है ABP News और सी वोटर के सर्वे में कि पिछले इतने सालों में सबसे अच्छी सरकार दिल्ली में, दिल्ली राज्य में सबसे अच्छी किसने दी, और उसमें बहुमत में लोगों ने शीला दीक्षित की कांग्रेस सरकार का नाम लिया, अरविंद केजरीवाल की सरकार नंबर दो पे गई।
हाँ, पर पर यशवंत जी, अनुभव को सपोर्ट करने वाली बात जो कह रही है कांग्रेस पार्टी, वो चेहरा ही नहीं है, मतलब वो प्रचार में नहीं है।
तो लेकिन कहीं पर भी एक भी जगह चेहरा ही नहीं है, इतने होर्डिंग में कहीं पर शीला दीक्षित का चेहरा भी नहीं दिख रहा है मुझको,
हारून यूसुफ साहब, अनुभव को सपोर्ट कीजिए और सबसे अनुभवी नेता शीला दीक्षित जिन्होंने 15 साल तक सत्ता दी, उनकी फोटोग्राफ नहीं।
उनका एक फोटोग्राफ नहीं दिखा। मैं मैं दिल्ली में देखता हूं एक फोटो भी नहीं है उनकी। तो ये किस किस्म का कैंपेन है कांग्रेस का, ये मेरी पल्ले बाहर है।
बहुत संक्षेप है सर, अब 17% पे नहीं रुकेगा आंकड़ा तो क्या होगा? यूसुफ साहब बहुत संक्षेप।
उत्तर
नेहा जी, जब भी दिल्ली के अंदर लोकल स्तर का चुनाव होता है तो प्रदेश अध्यक्ष का चेहरा उस पर होता है जिनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाता है। और शीला दीक्षित जी एक बहुत सम्मानित नेता हैं इस दिल्ली की, और उन्होंने 15 साल जिस तरह मैं, मैं भी उनके मंत्रिमंडल में रहा हूँ, जिस तरीके से शीला दीक्षित जी ने दिल्ली को संवारा है, तीन साल में ये आम आदमी पार्टी की हमारी बहन बैठी हैं जो हाल करके छोड़ा है इन्होंने,
हम्म जी बिल्कुल, वो ठीक है सर, यही बात अगर माकन साहब समझ पाते और वो
नहीं,
और
लोग समझ
अजय माकन के चेहरे पे
दस साल में
पाते,
वोट मिलेंगे हारून भाई
जो बचा कुचा था वो
बिल्कुल ये बड़ा सवाल।
आपको, मैं ये मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन शीला दीक्षित का चेहरा नहीं देना ये ये कितना ठीक है।
चलिए मेरे पास वक्त की कमी है। है, वक्त की कमी है यशवंत देशमुख जी, लेकिन मैं आप ही की बात से इसे समाप्त करूंगी। दो हफ्ते MCD चुनाव में सबसे बड़ा ओपिनियन पोल आपने ABP News पर देखा। तीनों नगर निगम में बीजेपी जीतती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन कल के काउंटिंग पे भी आप नजर रखिएगा, राजौरी गार्डन विधानसभा उपचुनाव, और उससे पता चलेगा कि MCD के लिए जो हवा है आएगा।
बहुत जरूरी है नेहा। पहले राउंड के ट्रैकर में जो नेहा निकल के आ रहा है कि कांग्रेस अपस्विंग पे है और आम आदमी पार्टी का वोट नीचे कम हुआ है, सपोर्ट नीचे कम हुआ है।
अच्छा,
बीजेपी अपनी जगह बरकरार है, हमारे इसमें पूरे में दिख रहा है कि उन्होंने अपना वोट शेयर बरकरार रखा है।
चलिए, आपने कुछ कुछ इंडिकेशन दे दिए हैं, अब देखना होगा कि असल नतीजे जो होंगे वो किस तरह के रहेंगे।
कल वाले से बहुत कुछ मजा आने वाला देखें।
बहुत बहुत शुक्रिया यशवंत देशमुख जी, आशीष सूद जी, आतिशी मार्लेना और हारून यूसुफ साहब, आप सभी का हमारे साथ इस ओपिनियन पोल में जुड़ने के लिए।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।